तो दोस्तों आज है 27 दिसंबर 2021 और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए फिर से AVI polymers shares के कंप्लीट एनालिसिस। सो अगर आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं या फिर आप इसमें ऑलरेडी निवेश कर चुके हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बिना स्किप किए हुए बिल्कुल अंत तक देखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इस video में हम इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को समझेंगे, फिर दोस्तों हम इसका चार्ट पैटर्न को एनालाइज करेंगे और चार्ट पैटर्न को पढ़ने के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस कंपनी में इस वक्त निवेश करना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको शुरुआत में मिलेगा हंड्रेड रुपीज़ का एक बोनस, जिसका आप चाहे शेयर्स भी बाय कर सकते हैं और आप चाहे तो उसे अपनी बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम इस कंपनी का फंडामेंटल को समझ लेते हैं, ठीक है। एक्चुअली इस कंपनी के शेयर्स को लेके यूट्यूब में इतनी कैंपेनिंग चलाया जा रहा है कि लाखों करोड़ों का इसको ऑर्डर मिला है फलाना ढिंकाना, तो क्या है उसकी सच्चाई आज हम इस video में जानेंगे, इसका फंडामेंटल को एनालाइज करके कि video में जो हमें बताया जा रहा है यूट्यूब पे, जो इस शेयर्स को लेकर कैंपेनिंग चलाया जा रहा है कैंपेनिंग, तो इसमें वो सारी चीज़ें दिखता है कि नहीं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप 21 करोड़ के आसपास, ठीक है। इसका अगर करंट शेयर प्राइस देखेंगे तो दो दिन से थोड़ा सा लोअर सर्किट पे आ चुका है यह शेयर। यहाँ पे आपको इक्यावन रुपये का इस वक्त इसका शेयर प्राइस मिलेगा, ठीक है। ये इस साल में लोएस्ट बना चुका है चार रुपया, और हाईएस्ट देखेंगे तो आपको साठ रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस हाईएस्ट जाता नज़र आएगा। तो दोस्तों रही बात प्राइस अर्निंग रेशियो की, किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले मैं हर video में बताता हूं आपको प्राइस अर्निंग रेशियो कंपनी का देखना बहुत ज़रूरी है। तो इस वक्त प्राइस अर्निंग रेशियो थोड़ा सा हाई हो चुका है इस कंपनी का, आपको निवेश करने से पहले ये भी ध्यान रखने का है। कंपनी का जो बुक वैल्यू है इस वक्त इस कंपनी के शेयर्स का वो साढ़े दस रुपये का है, ठीक है। ये कंपनी डिविडेंड नहीं देता है, इसका फेस वैल्यू दस रुपये का है। अभी मैं आपको स्क्रॉल डाउन करके इसकी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ जो आपको इस कंपनी में निवेश करने से पहले जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी डेट फ्री है, ठीक है। कंपनी इसे ऑलमोस्ट डेट फ्री, डेट फ्री का इसका मतलब डेट फ्री है, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। बाकी का नेगेटिव पॉइंट्स भी है इस कंपनी में, आपको दिखा देता हूँ। इसका stock is trading at four point eighty five times इस बुक वैल्यू, इस वक्त का इसका बुक वैल्यू चल रहा है, ठीक है। The company Sorry throughout the company is repeating a repeated profit, ठीक है, रिपीट प्रॉफिट किया है, कुछ खास बढ़ोतरी नहीं किया है और पे इसमें डिविडेंड भी नहीं देता, वही बताया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग पर नज़र रखनी है एक बार, ठीक है। यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग बहुत ही कम है, ठीक है, ओनली 28% प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, 28.10। Company has a low return on equity of 3.66 for last three year. तीन साल में इस कंपनी ने इक्विटी पे सिर्फ तीन सौ छियासठ, थ्री पॉइंट सिक्सटी सिक्स परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जो आपको यूट्यूब में वीडियोस में कैंपेनिंग के वक्त आपको दिखाया जाता है क्या वो सारी चीज़ें इसमें है, तो उसमें बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कंपनी का जो बिजनेस है वो कर्जे, उधारी पे भी चला जा चुका है। आप देख सकते हैं company has high debtor of 166.67 days, ठीक है। उससे भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको इस पे ध्यान रख-, नज़र रखनी है। इस यहाँ पे promoters holding has decreased over last three year. तीन साल में इस कंपनी ने 14% से ज़्यादा अपनी प्रोमोटर्स का होल्डिंग घटा चुका है। तो इस वक्त दोस्तों हम प्रोमोटर्स देखते हैं इस कंपनी का टोटल होल्डिंग किस किस के पास है, ठीक है। तो हम आ चुके हैं टोटल होल्डिंग्स पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं forty two point forty three percent दिसंबर 2018 के लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट के बाद यहाँ पे बचा था इसका 57.57 पब्लिक का था और 42 के आसपास इसमें प्रोमोटर्स का होल्डिंग था। इसके बीच में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव आया है। फाइनली ये शेयर जो है इस ये अपना धीरे धीरे अपना जो होल्डिंग्स है वो घटाता जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वक्त सितंबर 2021 का क्वार्टर में क्वार्टर के बाद आपको रिजल्ट दिखेगा यहाँ पे 28% प्रोमोटर्स का होल्डिंग बचा हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा 72% के आसपास इसमें पब्लिक का होल्डिंग बचा हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि प्रोमोटर्स का होल्डिंग तो चलो ठीक ठाक है, 28% है, लेकिन इसकी बाकी का चीज़ें देखने के बाद दोस्तों ये शेयर्स आपको बहुत ही रिस्की लगेगा। टोटल अगर इसके फंडामेंटल को आप समझेंगे तो ये रिस्की फंडामेंटल वाला शेयर है। उसके बावजूद भी अगर आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो आपको बहुत ही ध्यान से निवेश करना है और कम से निवेश, कम से कम निवेश करना है। अभी हम चलेंगे इस कंपनी की शेयर का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करेंगे, ठीक है। तो ये शेयर लोअर सर्किट पे आना शुरू कर दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं, लोअर सर्किट पे आता है, कोई भी शेयर आता जाता रहता है लोअर सर्किट पे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर आप मैक्स 1 ईयर का देखेंगे तो यहाँ पे उतार चढ़ाव आता रहता है। यहाँ पे 45 का, फिर 27 आ चुका है, फिर यहाँ पे 43, फिर मतलब 30। मतलब अभी जो, अभी अगर ओवरऑल आप देखेंगे तो कंपनी अपर सर्किट की ओर ही लगातार चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे जो लो बनाया है ये 27 रुपया, फिर यहाँ पे जो लो बनाया है ये थोड़ा सा ऊपर गया, फिर से यहाँ पे जो लो बनाया है ये थोड़ा सा और ऊपर गया। तो इस तरह से कंपनी एक साल के मुताबिक ये ठीक ठाक चल रहा है इसका चार्ट पैटर्न। पूरा चार्ट पैटर्न अगर देखें तो आज के दिन ये शेयर आपको 5% के आसपास का नेगेटिव रिटर्न दिया। अभी वीकली चार्ट पैटर्न देख लेते तो इस हफ्ते में 4% के आसपास का रिटर्न है यहाँ पे। एक्चुअली यहाँ पे जो लगातार रिटर्न दिया था एवरीडे 5% का, यहाँ पे ये लोअर सर्किट पे आने के कारण इसका जो टोटल यहाँ पे रिटर्न है वो कम हो गया है। मंथली देख लेते हैं, पूरे महीने में कंपनी माइनस पे चल रहा है, पूरे महीने में इसने नेगेटिव रिटर्न दिया है दस परसेंट का। महीने के अंत में अगर देखेंगे आप, फिफ्टी सेवन रुपीज़ का शेयर था, यहाँ पे चालीस रुपये पे आ चुका था बीच में, फिर से लोअर सर्किट लगा, फिर चालीस पे आ गया, फिर से ये आपको फोर्टी सिक्स पे गया, फिर से ये लोअर पे आया, उसके बाद फिर से फिफ्टी सिक्स बनाया, फिर से अभी तक लगातार लोअर सर्किट पे जाना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों यूट्यूब में जो वीडियोस में हमें बताया जा रहा है उस हिसाब से यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। तो आपको निवेश करना है, यही चीज़ों को ध्यान रखना है। किसी का भी वीडियो देख के आप निवेश कर देंगे तो आप फंस जाएंगे, ठीक है। वीडियो पे बिल्कुल इंस्पायर मत होना, आपका पैसा बहुत कीमती है, मेहनत का पैसा है, ध्यान से निवेश करना। तो मैक्स सिक्स मंथ का देखेंगे तो यहाँ पे सेवेंटी सिक्स परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। यहाँ पे आपको उतार चढ़ाव बताया था मैं आपको, ये इस तरह से चलता है ये कंपनी का शेयर, ठीक है। तो आने वाले दिनों में हो सकता है अपर सर्किट में जाए, बट आपको ध्यान रखना है। मैक्स वन ईयर का देख लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह के चार्ट पैटर्न में यहाँ पे क्या है, स्विंग ट्रेड का शानदार मौका बनता है। यहाँ पे स्मार्ट इन्वेस्टर क्या करता है, ज़्यादातर इन्वेस्टर स्विंग ट्रेड करता है। यहाँ पे ये देखो कंपनी का एक साल का चार्ट पैटर्न के मुताबिक तो हमें पता चल ही गया कि ये लगातार ऊपर ही जा रहा है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत अगर आप स्विंग ट्रेड का आपको इस कंपनी में निवेश करने का खुजली हो भी रहा है तो आप थोड़ा बहुत निवेश करो, ये कंपनी रिस्की है चार्ट पैटर्न से इसका फंडामेंटल, ठीक है। तो आपको लो जब आ, आता है, सबसे लो आता है तो वहाँ पे बाय कर लेना है थोड़ा सा, ठीक है। उसके बाद जब अपर सर्किट में जाता है तो आपको एग्जिट होना है, फिर से बाय करना है, फिर से एग्जिट होना है, फिर से बाय करना है, फिर से एग्जिट होना है। तो इस तरह से अगर आप ऐसे शेयर से निवेश करके आप पैसा कमाना चाहते हो तो ऐसे शेयर से बहुत अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। यहाँ पे एक साल में यहाँ पे साढ़े नौ सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है, ठीक है। रिटर्न के मामले में तो बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। मैक्स फाइव ईयर का देख लेते हैं, आपको सेम चार्ट पैटर्न दिख रहा है। अगर आप मैक्स टू मैक्स देखेंगे तो आपको सेम दिखेगा। एक्चुअली ये इस कंपनी का शेयर सत्रह अक्टूबर 2019 को ये लिस्टिंग हुआ है शेयर मार्केट में। तो यहाँ पे आठ रुपये का शेयर चार रुपये पे आ चुका था, फिर से अपर सर्किट बनाया ये, ठीक है। इक्कीस के बाद ये ठीक ठाक चल रहा है, बट आपका, आपको ध्यान रखना है इसका फंडामेंटल बहुत ही वीक है। अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो कम से कम निवेश कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों हमारी वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस था, किसी भी शेयर्स को बाय और शेयर करने का सुझाव हम नहीं देते हैं, हम सिर्फ जानकारी बताते हैं आपको, एजुकेट एजुकेट करते हैं। और हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले video में ऐसा ही एक और जानकारी के साथ। दोस्तों हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।